जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज से हम लोग शुरू करने जा रहे हैं Bihar vidhansabha के लिए क्वेश्चन आंसर करेंगे। और क्वेश्चन आंसर शुरू करने से दोस्तों हम लोग इसके सिलेबस के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों इसका सिलेबस जो है इसमें GK क्वेश्चन है, साइंस और मैथ्स है और रीजनिंग है। दोस्तों दोस्तों रीजनिंग से जो है GK से जो दोस्तों ये चालीस क्वेश्चन आएंगे और साइंस और मैथ को मिलाकर तीस क्वेश्चन आएंगे और रीजनिंग से तीस क्वेश्चन आएंगे। तो हम लोग दोस्तों इस वीडियो में क्या, क्या करेंगे, GK क्वेश्चन करेंगे और साइंस का क्वेश्चन करेंगे। तो GK से दोस्तों चालीस क्वेश्चन आएंगे और साइंस से दस से लेकर पंद्रह तक क्वेश्चन आएंगे। तो हम लोग GK और GS का क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? ऑप्शन है Dayaram Sahni, option B Ram Rakhal Das Banerjee, option C है एम एस वत्स और ऑप्शन डी है अन्य। हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? तो इसकी खोज दोस्तों दयाराम साहनी ने की थी। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। दोस्तों आप लोग क्या करिएगा, अगर क्वेश्चन पूरा कंप्लीट हो जाता है तो आप लोग को इसमें से टोटल हम लोग तीस क्वेश्चन इस वीडियो करेंगे और इस वीडियो में जितना क्वेश्चन आपसे अगर सही होता है तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा हम जो है वो कितना क्वेश्चन आप लोग सही किए हैं। चलिए देखते देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है, वह शासक जिसने एक सच्चे जैन मुनि की तरह उपवास के द्वारा शरीर त्याग दिया कौन था? ऑप्शन है Bindusara, Ashoka, Chandragupta Maurya, option D अन्य। वह शासक जिसने एक सच्चे जैन मुनि की तरह उपवास के द्वारा शरीर त्याग दिया वह कौन था? दोस्तों वह था चंद्रगुप्त मौर्य था। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन है, तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे जो हुई थी किसके मध्य लड़ा गया था? ऑप्शन है पहला मोहम्मद मोहम्मद गौरी और भीम, ऑप्शन बी है मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय, और ऑप्शन सी है दोस्तों मोहम्मद गौरी और जयसिंह, ऑप्शन डी है मोहम्मद गौरी और अजय पाल। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय के बीच में तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था जो, जो कि ग्यारह सौ इक्यानवे में हुई थी तराइन का प्रथम युद्ध। तो इसको भी याद रखिएगा कि तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था, ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुई थी। चलिए अगला क्वेश्चन है, बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किया। ऑप्शन है Murshid Quli Khan, option B Saadat Khan, option C Sarfaraz Khan, option D है अन्य। पृथक का मतलब दोस्तों अलग करना होता है कि बंगाल को मुगल साम्राज्य से अलग कब किया गया था, यानी अलग कर स्वतंत्र किसने बनाया? तो ये बनाया था दोस्तों मुर्शिद कुली खान ने बनाया था। ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विधवा पुनर्विवाह कानून कब बना? ऑप्शन है अठारह सौ तिरपन ईस्वी में, अठारह सौ छप्पन ईस्वी में, अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में और ऑप्शन डी है अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में। तो विधवा पुनर्विवाह कानून जो दोस्तों बना था ये अठारह सौ छप्पन ईस्वी में बना था। तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति कब अपनाई? चलिए ऑप्शन देख लेते हैं।
ऑप्शन है अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी के बाद, अठारह सौ तैंतीस ईस्वी के बाद, अठारह सौ अंठावन ईस्वी के बाद और ऑप्शन डी है सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी के बाद। तो अंग्रेजों ने फूट डाल और शासन करो की नीति दोस्तों अपनाई थी अठारह सौ अंठावन ईस्वी के बाद अपनाई थी, तो ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, इंग्लैंड में गृह युद्ध कितने वर्षों तक चला था? ऑप्शन है चार वर्ष, सात वर्ष, दो वर्ष, दस वर्ष। तो इंग्लैंड में दोस्तों गृह युद्ध चला था कुल सात वर्ष के लिए चला था, तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा उत्तर। चलिए अगला क्वेश्चन है, आर्य भारत में आर्य भारत में कहाँ से आए थे? ऑप्शन है पश्चिम एशिया से, पूर्वी एशिया से, ऑप्शन सी है केंद्रीय एशिया से, ऑप्शन डी है दक्षिण एशिया से। बताइए कि इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा। आप लोग दोस्तों कमेंट करके बताइएगा कि इस इतने जितना प्रश्न आज हम कराएंगे उसमें से कितना क्वेश्चन आपको सही हुआ है। तो आर्य लोग दोस्तों भारत आए थे, ये केंद्रीय एशिया से आए थे, तो ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किस अवधि में रामायण एवं महाभारत की रचना हुई थी? ऑप्शन है हमारा सिंधु घाटी अवधि में, द्रविड़ अवधि में, वैदिक अवधि में, आर्य अवधि में। तो रामायण और महाभारत की रचना दोस्तों हुई थी, ये हुई थी आर्य अवधि में हुई थी, तो ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा उत्तर। रामायण और महाभारत जो है इसकी रचना किस अवधि में हुई थी? तो आर्य अवधि में हुई थी, इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, गुप्त समाज की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन है हर्षवर्धन, चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त, ब्रह्मगुप्त। तो गुप्त समाज की स्थापना हुई थी दोस्तों चंद्रगुप्त के द्वारा, तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, पानीपत की दूसरी लड़ाई किन के बीच हुई थी? ऑप्शन पहला है बेगम खां और हेमू के बीच में, ऑप्शन बी है अकबर और मिर्जा हकीम के बीच में, ऑप्शन सी है अकबर और बेगम खान, ऑप्शन डी है अकबर और राणा प्रताप। पानीपत की दूसरी लड़ाई किन के बीच हुई थी? तो पानीपत की दूसरी लड़ाई दोस्तों ये बैरम खां और हेमू के बीच में हुई थी, तो ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि मोहम्मद गौरी कहाँ का शासक था? ऑप्शन है अफगानिस्तान, इराक, पर्सिया, तुर्की। मोहम्मद गौरी कहाँ का शासक था ये बताना है दोस्तों। दोस्तों मोहम्मद गौरी जो था वो एक अफगानिस्तान का शासक था, तो ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, मस्तानी किस शासक का प्रेयसी थी? ऑप्शन है बाजीराव पेशवा, नाना साहब, साहू महाराज, शेरशाह।
मस्तानी किस शासक की प्रेयसी थी? तो ये थी दोस्तों बाजीराव पेशवा की थी, तो ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, बिहार प्रदेश को किस मुस्लिम शासक ने सर्वप्रथम जीता था? ऑप्शन है बाबर, खिलजी, तुगलक, चंगेज खान। तो बिहार प्रदेश को सबसे पहले ये जीता खिलजी ने जीता था, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सॉरी। तो मुस्लिम, कौन सा मुस्लिम शासक? खिलजी मुस्लिम शासक ने बिहार प्रदेश को जीता था, तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मुगल काल में सर्वप्रथम किस शहर में अंग्रेजों ने अपने कारखाने स्थापित किए? ऑप्शन है मद्रास, कलकत्ता, मुंबई, सूरत। तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों सूरत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पहली सहायक संधि कौन सी थी? ऑप्शन है रुहेलखंड, निजाम, अवध, झांसी। पहली सहायक संधि थी निजाम, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कर्नाटक संगीत का पितामह किसे कहा जाता है? ऑप्शन है मृत्यु स्वामी दीक्षितर, त्यागराज, पुरंदर दास, ऑप्शन डी है स्वाति तिरुपाल। बताइए कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। कर्नाटक संगीत का पितामह किसे कहा जाता है? तो पुरंदर दास को कहा जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसके शासन काल में प्रथम चीनी यात्री भारत में आया था? ऑप्शन है समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम, हर्षवर्धन, चंद्रगुप्त द्वितीय। ये आया था दोस्तों चंद्रगुप्त द्वितीय के समय आया था पहली बार, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित मुगल शासकों में से किसे प्रिंस ऑफ बिल्डर्स के नाम से पुकारा जाता है? ऑप्शन है Akbar, Babur, Shahjahan, Jahangir. Prince of builders किसके, किसे पुकारा जाता है? तो प्रिंस ऑफ बिल्डर्स पुकारा जाता है दोस्तों शाहजहां को, ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, सिख गुरु के अंतिम गुरु थे? ऑप्शन है गुरु अर्जुन देव, गुरु तेग बहादुर, गुरु गोविंद सिंह और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
तो सिख समुदाय के अंतिम गुरु थे दोस्तों गुरु गोविंद सिंह, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कुचिपुड़ी नृत्य कहाँ आरंभ हुआ था? ऑप्शन है राजस्थान, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, पंजाब। कुचिपुड़ी नृत्य ये आरंभ हुई थी दोस्तों ये आंध्र प्रदेश में, तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चित्रकला की गांधार शैली का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया था? ऑप्शन है शैव संप्रदाय, महायान संप्रदाय, हिन हिनायन संप्रदाय। ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। चित्रकला की गांधार शैली का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया था? यह किया गया दोस्तों महायान संप्रदाय के द्वारा, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ताजमहल के डिजाइन और तैयार करने वाला वास्तुकार कौन था? यानी डिजाइन तैयार करने वाला वास्तुकार कौन था ताजमहल के लिए? ऑप्शन है हमारा इस्माइल, उस्ताद ईसा, मोहम्मद हुसैन, शाह अब्बास। तो ताजमहल का डिजाइन दोस्तों तैयार किया था ये उदास उस्ताद ईसा ने किया था, तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बौद्धों के विश्वास के अनुसार गौतम बुद्ध का अगला अवतार किसे माना जाता है? ऑप्शन है कल्कि, अत्रेय, मैत्रेय, नागार्जुन। तो इसका उत्तर हो जाएगा कल्कि हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सम्राट अकबर ने निम्नलिखित में से किस महल का निर्माण फतेहपुर सीकरी में करवाया था? ऑप्शन है मोती महल, हीरा महल, पंच महल, रंग महल। तो इसका उत्तर हो जाएगा पंच महल, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कुतुब मीनार के पास स्थित लौह स्तंभ किस राजा ने बनवाया था? ऑप्शन है चंद्रगुप्त द्वितीय, समुद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, रामगुप्त। कुतुब मीनार के पास स्थित लौह स्तंभ किस राजा ने बनवाया था? ये है दोस्तों चंद्रगुप्त द्वितीय, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस समाज की स्थापना की थी? ऑप्शन है ब्रह्म समाज, आर्य समाज, प्रार्थना समाज और ऑप्शन डी है दयानंद वैदिक समाज। स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी, तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा उत्तर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने इबादत खाना बनाया है? ऑप्शन है अकबर, औरंगजेब, शाहजहां, जहांगीर।
तो इबादत खाना दोस्तों बनवाया था वो अकबर ने, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत की प्रथम महिला शासक बनी थी। ऑप्शन है चांद बीबी, रजिया बेगम, रानी लक्ष्मीबाई और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो प्रथम महिला शासिका शासक जो है कौन बनी थी? वो बनी थी रजिया बेगम, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? ऑप्शन है हैदराबाद, अहमदनगर, मैसूर, बीजापुर। टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? ये दोस्तों मैसूर का शासक था, तो ऑप्शन नंबर सी हो।